असलाम अलेकूम वरहमतुलाई वबरकातु हूँ असलाम अलेकूम वरहमतुलाई वबरकातु हूँ ये खुबसूरत श्याम है नय नाजमबाद की और सापसुत्री सड़के खुबसूरत पौदे दरख फूल खुबसूरत चौरंगी एक ग्लोब चौरंगी जिसको दुम्या चौरंगी भी कहते हैं, रोशनिंग का मन्जर, बादलों का बारिश का मौसम है, तो हसीन बादल, तुम्हीन मन्जर है, माशालाद, यह एक है, जब सबकी हसन के बाद से जब चलना शुरू होते हैं, अंडर ब्रिज, जो कंस्रॉक्षिन चल रही है, तो रास्ता इस खड़र तकलीद है, यह घोड़ा चरंगी आगी, घोड़ा चरंगी, वाइट वाइट फ़गोरे हैं, जोड़ा चरंगी कहते हैं, तो बार रहा जय जब अल्लाई चु क्राम हें के लज़हर पहुचाया, वेने बाकी शेहर का हाल इतना बुरा है रोडों का हाल ठीक है सारी चीज़ें रीचबल है वहाँ पे अब दौर्थ में भी चले जाएं तब भी चीज़ें वेलेबल है लेकिन जो हर वक्त का मामला होता है ना कि घर के बाहर का हिस्सा कुड़ा करकर गंदी रोडें गलियां कच्रा पड़ा हुआ है ये सबसे बचे हैं अलहमदलिल्ला और अल्ला का बहुत-बहुत करम है तो आप देखें कि इतना खब्सूरत मंजर है मगर्ब के बाद का टाइम है थोड़ी थोड़ी रोश नहीं थोड़ा अंधेरा हो चुका था तो इसका मंजर है ये रोड जा रही है और सीधी ये जो दिवार के साथ रोड है ये सबसे आसान समझने के लिए रास्ता है इसे हम अपने घर पर पहुंच सकते हैं मैंने शुरु शुरु में जो सारे घर जैसे हैं भी लगते भी हैं और जब नहीं पहचान होती तो पिर पर सेंग लगती मैंने तो यही पहचान रखी थी कि इस दिवार के साथ साथ चलो तो मारा घर आ जाता है कि यह वो दिवार है जो उसके नेक्स्ट सुल्तानाबाद है तो बहुत हसीन है अलहमदुलिल्ला अल्ला का बहुत करमी यह रोट को भी बहुत अच्छा कर दिया है दरख लगाएं में लाइन से दरख लगें में और इस ट्रैक पर कोई और चीजह नहीं आती तर शीदा जाए जा सकता है गारी से जबादर शाम का मनजर बस इस सीदा जाते हैं सीदा जाते जाते एक पहाड आ जाता है छोटा सा एक पहाड है तो यह यह वहां तक जाती है रोड उसके बाद आगे भी यह लेकिन आगे जो है वो पहाड की बज़ा से पहाड के बाद रोड बनी हुई तो है लेकिन वह सिर्फ रास्ता है रोड सही से बनी ही नहीं है और इस तरह से हम अपने घर पे पहुंच जाते हैं बस यह है कि गारी चलाने में भी अच्छा लगता है तो कि रास्ते में कोई मसलिय मसाइल नहीं है अलहम्दुलिल्ला अल्ला का बहुत बहुत शुकर है